नमस्ते दोस्तों सुप्रभाद कहीं आप सब कैसे हैं आसा करती हूँ आप सब पड़िवार अच्छे ही होंगे तो चलिए जुड़ते हैं कुलकता की दीदी रेनु ब्लॉक से दोस्तों तो चलिए आज ओल का सब्जी बनाते हैं ओल और यह आलू तो ओल को पता नहीं आप लोग क्या कहते हैं हम लोग तो ओल बोलते हैं यह जो स्टाइफ का होता है मिट्टी का आलू जो है इसको हम लोग ओल बोलते हैं तो ओल का सब्जी आज बनाते हैं पुरा बिल्कुल ही आपको लगेगा जैसे हम पनीर खाने हैं पनीर के सब्जी के तड़ा ही यह बनेगा तो चलिए ओल का सब्जी का मसाला त्यार करते हैं तो चलिए दोस्तों ओल का सब्जी बनाते हैं गया जला ले और तो इसमें तेल डाल दे ओल को भूजने के लिए तेल डाले तो तेल इसमें ज्यादा लगेगा इसको गड़ा होने देते हैं तो दिखिए तेल गड़ा हो गया है अब इसमें ठोरा जीरा का फोड़न देगे जीरा डाल देए जीरा चाटक देगे अब इसमें पोल डाल दे रहा है भिजने के लिए आज को धीमा करके थोड़ा भूजे इसे तरह से भूज लेगे से पनील को भूजते हैं इस तरह इसको भूज लेते हैं दोस्तों देखिए हम मसाला पीस लिए हैं पर आप लोगों को मैं दिखा नहीं पाई जी इसमें क्या क्या दी हूं कारण है जो हमारे हाँ देखिए कारेंड चला गया है कारेंड नहीं है तो गारी आया था यहां हमारे घर के सामने ही ट्रांसफर्मा है तो पता चल गया था ज दिखाई नहीं जल्दी जल्दी करके पीस ली हूँ अब बता दे रही हो इसमें धनिया जीरा लसुन अद्रक और मिर्च हैं यह सब डालके हम पीसे हैं और थोड़ा सा हो तो दो चार्टो आप आमन डाल सकते हैं इसमें डालके पीस लीजिए मसाला पते यार तो मेरा भी मसाल नहाड़ा धनिया है तेश पत्ता और यह कटा हुआ प्यांच और टमाटर रहा सुखा मेर छे यह सब से छोपा लगाएंगे तो चलिए इस सब तयार तो कर लिए हैं अब पनीर बोले देके बार बार पनीर जैसा होता इसलिए पनीर ही मुह में आ रहा है और ओल को भुज ल और अच्छा है कि ऊच्छा लग आप चलिए तो भूजने के लिए इसी तेल में तेल दिये थे वही तरवी तेल है आज समें थोड़ा सर्सो का फोड़न देंगे इसमें सर्सो दिया है सुखा मिर्च साइज पानी पढ़ गया है कड़ाहे में इसमें चतक रहा है अब इसमें आलू डाल दे रहे हैं आलू को भी ओल के तड़ा ही अच्छी तरह भूज लेंगे इसे भूजने दे रहे हैं देखिए आलू भूजा गया है अब इसे भी निकालने रहे हैं कि चलिए अब मसाला घुजने की छोका लगारे मसाला की लॉंग अड़ी नाइची दोनों एक साथी दे दिये हैं हो गया है अब प्यास डाल दे रहें कि प्यास हो गया है अब इसमें तेज़ पत्टा डाले हैं तेज़ पत्टा पहले एं अगया जल जाता है इसलिए डाल देंगे जो मसाला भूच पीसेद है जो डाल देंगे हम मसाला को पूदा अच्छा से भूज लेंगे हैं अब भूजने दें हम मसाला में टमाटा डाल दे रहे हैं पोल भी डाल दे रहे हैं हालू भी डाल देंगे अब इसको दीमी आज करके अच्छी तरह भूजेंगे अच्छी तरह भूज ले रहे हैं इसको बारिश भी आ गई है अब सब्जी में प्रण नीमक डाल दें नीमक डाल के फिर भूजेंगे अब इसमें पानी डाल दे रहे हैं ज्यादा पानी नहीं देंगे क्योंकि यह सब पुरस सिजा हुआ है अलू भी सिजा है और ओल भी सिजा है तो ज्यादा पानी नहीं देंगे थोड़ा ही पानी देंगे बस इतना काफी है जब से ढग दे रहे हैं देखिए हमारे पतिदेव एक भिंडी और एक कड़ेला नहीं से तोरकर लाए हैं जो इस साल का पहला फल है पहला फल है अभी तो ना है तो चलो अभी बना लें तो छलिए इसे बनाते हैं है को दोस्तों देखिए मेरा ओल का सब्जी बनके त्याइर है अब गड़म मसाला टाल दे रहे हैं इसम गड़म मसाला दिए हैं ह्ज़्वा भड़ा धनिया डाल दिये कितना अच्छा गोल कितना सुन्दर गला है देखिए देखिए कि प्रस्दर गल गया है चलिए बीना पनीर का पनीर वाला सब्जी तो देखिए दोस्तों ये जो भिंडी लाये थे एक भिंडी और एक करेला उसका भाजी बना लिये हैं और ये रहा ओ लालू का सब्जी जो हमना स्पेशल पनीर है और आज क्या-क्या और बनाई हो ये देखिए पालंग साख देकर डाल बनाए हैं सुबा का नास्ता में बनाए थे बरवट्टी आलू और बड़ी डाल का सब्जी और रोटी और ये चावल है तो आज मेरा खाना यही है तो कल फिर किसी वीडियो के साथ मिलते हैं नमस्ते खुस रहिए खुसिया वाटिये और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लिजिए जदी सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो चलिए नमस्ते